हेलो नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का all time toppers पर एक और नई लेटेस्ट अपडेट वीडियो के साथ। थर्ड ग्रेड शिक्षक भर्ती 2023 से संबंधित काफ़ी लंबे समय से मैं आपके लिए साथियों अपडेट उपलब्ध नहीं करवा पा रहा था। इसका जो कारण था वो कुछ पर्सनल प्रॉब्लम्स थी, तो ऐसे में मैं आपको इस भर्ती से संबंधित अपडेट उपलब्ध नहीं करा पा रहा था। लेकिन अब आपको आगे से इस भर्ती से संबंधित सभी अपडेट अपने Telegram channel all time toppers पर देखने को मिल जाएगी। इसी क्रम में यहाँ पर साथियों एक और बहुत बड़ी अपडेट आपके सामने है। लेवल टू waiting list इस दिन होगी जारी, कितने पदों पर आने वाली है लिस्ट ए टू जेड संपूर्ण जानकारी इसी वीडियो में मिलने वाली है। और नेक्स्ट आपको आगे की सभी अपडेट रेगुलर अपने इस Telegram channel all time toppers पर मिलती रहेंगी। सभी साथी इस Telegram channel all time toppers को ज्वाइन कर ले। यहाँ पर आप देख सकते हैं साथियों, कल एक नया नोटिस जारी किया गया था कार्यालय निदेशक प्रारंभिक शिक्षा राजस्थान बीकानेर के द्वारा, और इसमें यहाँ पर बताया गया है उच्च प्राथमिक विद्यालय अध्यापक सीधी भर्ती 2022 लेवल टू विषयवार पदों पर कार्य ग्रहण नहीं करने वाले अभ्यर्थियों के संबंध में। तो यहाँ पर इसमें जो स्पष्ट रूप से बताया गया साथियों, यानी कि चार पॉइंट इसमें बताए गए हैं कि जिन अभ्यर्थियों की पुलिस सत्यापन रिपोर्ट में आरंभिक आपराधिक प्रकरण दर्ज होने के कारण निर्देशालय से मार्गदर्शन चाहा गया है, प्रकरण निर्देशालय स्तर पर प्रक्रियाधीन है कि नियुक्ति आदेश निरस्त नहीं किए जाएं, यानी कि ये चार पॉइंट आप साथ इसमें पढ़ सकते हैं। आगे जो यहाँ पर इसमें प्रपत्र वन और प्रपत्र टू है, इसमें जो स्पष्ट रूप से बताया गया है कि अध्यापक भर्ती 2022 लेवल टू पर कार्य ग्रहण नहीं करने वाले एवं अपात्र अभ्यर्थियों की सूची देनी होगी। इसके अलावा लंबित एवं कार्यग्रहण अवधि वृद्धि वाले अभ्यर्थियों की यहाँ पर सूची देनी होगी। तो यानी कि यहाँ पर कुल मिलाकर बात करें तो साथियों यहाँ पर उन अभ्यर्थियों के लिए काफ़ी खुशखबरी होने वाली है जो यहाँ पर कुछ अंकों से या एक नंबर से भी कम से यहाँ पर रह गए साथियों फाइनल सिलेक्शन में, तो उन अभ्यर्थियों का यहाँ पर सिलेक्शन अब होने वाला है। और आगे यहाँ पर देख सकते हैं अशोक चौधरी जी का भी यहाँ पर एक ट्वीट आया जिसमें बताया गया कि एल टू नॉन ज्वाइनर का डाटा बीकानेर निदेशालय ने सभी जिला परिषद से आठ फरवरी तक भेजने को कहा है। जैसे ही डाटा निदेशालय को प्राप्त होगा उसके तुरंत बाद वहां से डाटा कर्मचारी चयन बोर्ड भिजवाने का प्रयास करेंगे ताकि एल टू की प्रतीक्षा सूची भी जारी हो सके। तो कुल मिलाकर यदि साथियों पर waiting list के बारे में बात करते हैं तो फरवरी मार्च में आपको बहुत बड़ी अपडेट मिलने वाले waiting list से संबंधित, और आगे के आपको सभी अपडेट रेगुलर आपको अपने Telegram channel all time toppers पर देखने को मिल जाएंगी। तो सभी साथी यहाँ पर Telegram channel all time toppers को ज्वाइन कर लें। और नेक्स्ट अपडेट वीडियो में आपको बता दिया जाएगा साथियों कि कितने पदों पर आपके यहाँ पर waiting list level two की आने वाली है। आशा करता हूँ जानकारी आपको अच्छी लगेगी, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करें। मिलते हैं साथियों नेक्स्ट अपडेट वीडियो के साथ। जय जय हिंद।